हेलो फ्रेंड्स, आज हम लाए हैं नया नया सेशन अपना राजस्थान का इतिहास, राजस्थान की हिस्ट्री। राजस्थान का नामकरण की देखें तो राजस्थान, राजस्थानी या आदित्य, यह शब्द बसंतगढ़ शिलालेख सिरोही के 625 ईस्वी में मिलता है। यह शब्द स्थान विशेष के लिए प्रयोग न होकर पद विशेष के लिए प्रयोग हुआ है। राजशासन में स्थानीय अधिकारी को राजस्थानी आदित्य कहा जाता था। राजपूताना अट्ठारह सौ ईस्वी। राजपूताना शब्द अट्ठारह सौ ईस्वी में अंग्रेज सेनापति जॉर्ज थॉमस ने दिया, जिसका उल्लेख विलियम फ्रैंकलिन की पुस्तक the military memoirs of George 1805 में मिलता है। जॉर्ज थॉमस ने सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी के लगभग जयपुर पर आक्रमण किया था। इस समय जयपुर के शासक सवाई प्रताप सिंह सत्रह सौ अठहत्तर से अठारह सौ तीन ईस्वी थे। राजस्थान। राजस्थान शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख कर्नल जेम्स टॉड घोड़े वाले बाबा की पुस्तक the annals and antiquities of Rajasthan अठारह सौ उनतीस ईस्वी के शीर्षक में मिलता है। इस पुस्तक में इस भू के तीन नाम मिलते हैं, राजस्थान, रायथान और रजवाड़ा। कर्नल जेम्स टॉड ने राजस्थान के इतिहास की प्रथम पुस्तक लिखी, अतः कर्नल जेम्स टॉड को राजस्थान के इतिहास का जनक कहा जाता है। नोट, राजस्थान के लिए राजस्थान शब्द की संवैधानिक मान्यता 26 जनवरी 1950 ईस्वी में राजस्थान एकीकरण के छठे चरण में मिली थी। राजपूतों की उत्पत्ति के मत। सम्राट हर्षवर्धन 606 से छह सौ सैंतालीस ईस्वी के देहांत के बाद उत्तर भारत में अनेक नए राजपूत राजवंशों का उदय हुआ। भारतीय इतिहास में सातवीं से बारहवीं शताब्दी ईस्वी का काल राजपूत काल के नाम से जाना जाता है। राजपूत की उत्पत्ति के बारे में विद्वानों के निम्न मत है। चंद्रबरदाई कहते हैं कि अग्निकुंड या हवन कुंड या यज्ञ कुंड। चंद्रबरदाई का जन्म लाहौर में, उसका मूल नाम पृथ्वी भट्ट वल्लादी था। इनकी जाति की बात करें तो जल्लन थे, इनके पुत्र का नाम जल्लन था। जाति चारण थी। दरबारी कवि या मित्र की बात करें तो पृथ्वीराज चौहान थर्ड। किसके दरबारी कवि थे? पृथ्वीराज चौहान थर्ड के। और इनके ग्रंथ का नाम है पृथ्वीराज रासो, जिसे वीर, जो कि एक वीर रस का है। अब चलते हैं शैली। शैली की बात करें तो एक पिंगल शैली का राजस्थान प्लस ब्रज। आबू पर्वत पर वशिष्ठ मुनि ने चार, वशिष्ठ मुनि ने एक यज्ञ किया जिसमें से चार राजवंशों की उत्पत्ति हुई, प्रतिहार, परमान, चालुक्य और चौहान। चाचा और पापा, चा से चालुक्य, चा से चौहान, पापा से प्रतिहार और परमार। अब चलते हैं आगे। वी ए स्मिथ, शक, सीथियन और हुणों की संतान। विलियम कुक शक, सीथियन, हुणों की संतान बताते हैं, जबकि नयन चंद्र सूरी इसे हमीर का काव्य चंद्रवंशी और सूर्यवंशी भी बताते हैं। पंडित गौरीशंकर हीराचंद ओझा के अनुसार इसे वैदिक, इन्हें वैदिक क्षत्रिय या आर्यों की संतान भी बता, बताया गया है। सी वी वेद के अनुसार विशुद्ध भारतीय। Note, V A Smith Cook के मत का समर्थन है, इन्होंने राजपूतों को हुणों की संतान माना है। चौहान वंश।
चौहान वंश की उत्पत्ति के बारे में चंद्रबरदाई ने अपने ग्रंथ पृथ्वीराज रासो में अग्निकुंड से उत्पन्न राजपूतों का उल्लेख किया है। बिजोलिया भीलवाड़ा शिलालेख चौहानों को वत्स गोत्री ब्राह्मण बताया है। डॉक्टर शरद शर्मा ने चौहानों को ब्राह्मण ब्राह्मण वंशी बनाया। चौहानों वंश की स्थापना पाँच सौ इक्यावन ईस्वी के लगभग वासुदेव चौहान ने की। अतः वासुदेव को चौहानों के आदि पुरुष या मूल पुरुष माना जाता है। वासुदेव ने शकम्बरी या सबारलक शामन क्षेत्र में साम्राज्य स्थापित कर अहिछत्रपुर नागर नागौर को अपनी राजधानी बनाया। वासुदेव ने यहाँ सांभर झील बनवाई और उसके किनारे अपनी कुलदेवी शाकंभरी माता का मंदिर बनवाया। बिजोलिया शिलालेख भीलवाड़ा। इसके रचनाकार की बात करें तो गुणभद्र, समय की बात करें तो ग्यारह सौ सत्तर ईस्वी, भाषा की बात करें संस्कृत और चौहानों को वत्स गोत्र वत्स गोत्री ब्राह्मण बताया गया। प्राचीन नाम की बात करें तो बिजोलिया विजयावल्ली, सांभर में शाकंभरी, नागौर में अहिछत्रपुर, जालौर में जाबालीपुर, सॉरी इनको इन नामों से पुकारा जाता है, ठीक है। दिल्ली को दिल्ली का, अजमेर का चौहान वंश। अजयराज चौहान की बात करें तो 1105 से 1133 ईस्वी अजयराज चौहान ने सबार लख सांभर में अपना शासन शुरू किया। अजयराज ने तुर्की आक्रमणकारी के कारण अरावली पर्वतमाला क्षेत्र में अपना साम्राज्य विस्तार किया। ग्यारह सौ तेरह ईस्वी में अजयराज ने गढ़बेटली नामक स्थान पर इस दुर्ग का निर्माण करवाया, जिसे गढ़बेटली दुर्ग या अजय मेरुगढ़ या तारागढ़ कहा जाता है। ग्यारह सौ तेरह ईस्वी में अजयराज ने अजय मेरु अजमेर शहर बसाया और इसे अपनी राजधानी बनाया। अजयराज के अजमेर तथा मथुरा यूपी में चांदी के सिक्के मिले हैं, जिन पर श्री अजय देव तथा अजय प्रियद्रम लिखा है। अजयराज ने अपनी रानी सोमलेखा का राजत रजत मोहरों पर नाम अंकित करवाया। सोमलेखा राजस्थान की पहली रानी है जिनका नाम रजत मोहरों पर मिलता है। डॉक्टर दशरथ शर्मा ने अजयराज के काल को चौहान साम्राज्य का निर्माण काल कहा है। अजयराज ने तुर्की आक्रमणकारों को विफल किया तथा मालवा के राजा नरवर्मन को पराजित किया। डॉक्टर दशरथ शर्मा के अनुसार अजयराज धर्म सहिष्णु शासक थे। अजयराज ने अजमेर में पारसनाथ जैन मंदिर के निर्माण हेतु स्वर्ण कलश भेंट किया था। अजयराज ने अजमेर में जैन विद्वानों के शास्त्रार्थ की अध्यक्षता भी की थी। अजयराज ने जनहित व लोक कल्याणकारी के कार्य किए तथा पशुवध पर भी रोक लगाई। अजयराज ग्यारह सौ बत्तीस ईस्वी में संन्यास धारण कर अपने पुत्र अर्णवराज को शासन सौंप कर तपस्या हेतु पुष्कर के वनों में चले गए। मेवाड़ के राजकुमार पृथ्वीराज सिसोदिया ने 1505 से 600 ईस्वी के लगभग गढ़बेटली का पुनः नामकरण किया, पुनः निर्माण किया और अपनी रानी तारावली के नाम पर इसका नाम तारागढ़ रखा। अरावली की घुघरा घाटी का नाम तारावली के घुंघरू के नाम पर पड़ा है। इस घाटी में राजस्थान लोक सेवा आयोग आरपीएससी की इमारत बनी हुई है। अर्णोराज या आनाजी 1133 से पचपन ईस्वी। आनाजी के दरबारी विद्वान की बात करें तो धर्मबोध और धर्मकोश। आनाजी के समय ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी के लगभग अजमेर पर तुर्की मुस्लिम आक्रमण हुआ। आनाजी ने इसे विफल कर दिया। आनाजी ने अजमेर में तुर्कों के रक्त से अपने मित्र अपवित्र हुई भूमि को पवित्र करने हेतु चंद्रा या बांडी के के पानी को रोककर मीठी पानी की आना सागर झील बनवाई। इस झील के किनारे जहांगीर ने दौलत बाग या शाही उद्यान, सुभाष उद्यान का निर्माण करवाया। नोट, इस उद्यान में जहांगीर की बेगम नूरजहां की माता असमत बेगम ने गुलाब से इत्र बनाने की विधि का आविष्कार किया। इस उद्यान में शाहजहां ने बैठने हेतु संगमरमर की पाँच बारहदरी भी लगवाई। आनाजी ने पुष्कर में विष्णु का अधिवराह मंदिर बनवाया, जिसकी मूर्ति को जहांगीर ने पुष्कर तालाब में फेंक दिया था। आनाजी ने भी मालवा के शासक नरोमन को पराजित किया था। आनाजी गुजरात के चालुक्य शासक कुमारपाल से पराजित हुए। आनाजी ने कुमारपाल के साथ अपनी पुत्री भल जलन का विवाह किया। गुजरात के चालुक्य शासक जयसिंह से भी आनाजी पराजित हुए। आनाजी के साथ जयसिंह ने अपनी पुत्री कंचन देवी का विवाह किया। आनाजी ने अजमेर में खडर कच्छ जैन मंदिर के निर्माण हेतु भूमिदान की थी। आनाजी की 1155 ईस्वी में उनके पुत्र जगदेव ने हत्या कर दी। जगदेव को चौहानों का प्रथम पितृहंता कहा जाता है। बिसलदेव या विग्रहराज चतुर्थ। पिता की बात करें तो अणुराज। बिसलदेव संस्कृत के एक महान विद्वान कवि लेखक थे। बिसलदेव ने हरिकेली नाटक की रचना की, जिसमें शिव अर्जुन के बीच युद्ध का वर्णन है। बिसलदेव के दरबारी विद्वान की बात करें तो नरपति नाला बिसलदेव रासो ने लिखा, जबकि सोमदेव ललित विग्रहराज ने लिखा। पृथ्वीराज विजय के लेखक जयानक भट्ट ने बिसलदेव को कवि बानव की उपाधि दी। बिसलदेव ने अजमेर में संस्कृत पाठशाला का निर्माण करवाया तथा इसमें हरिकेले की पंक्तियाँ लिखी वही अंकित करवाई। हरिकेली की पंक्तियाँ ब्रिस्टल इंग्लैंड में, सॉरी, ब्रिस्टल ब्रिटेन में स्थित राजा राम मोहन राय की समाधि पर भी अंकित है। ग्यारह सौ निन्यानवे ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने संस्कृत पाठशाला को तुड़वा कर सोलह खंभों की मस्जिद बनवाई थी। यह राजस्थान की पहली मस्जिद थी। इसका वास्तुकार अबू बकर था। इस मस्जिद में संत पीर पंजाब शाह की याद में ढाई दिन का उर्स बढ़ता है, अतः पर्सी ब्राउन ने इसे अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहा है। बिसलदेव ने बिसरपुर टोंक कस्बा बनाया और यहाँ बनास नदी पर बाँध बनाकर बिसलपुर सागर बनाया। बिसलदेव ने दिल्ली के शासक अनंगपाल तोमर को हराकर अपने अधीन किया। बिसलदेव पहले शासक थे जिन्होंने चौहान साम्राज्य का विस्तार दिल्ली तक किया था। बिसलदेव का दिल्ली शिवालिक लेख मिला है, जिसके अनुसार वह हिमालय से विद्यान तक, विंध्याचल तक कर वसूलता था। बिसलदेव का काल अजमेर के चौहान वंश का स्वर्ण काल माना जाता है। किल्होर नामक विद्वान ने बिसलदेव की तुलना कालिदास व भवभूति नामक विद्वानों से की है। बिसलदेव के बाद उनके पुत्र अपरांगई विशेष शासक बने। अपरांगई की की जगदेव के पुत्र पृथ्वीराज सेकंड ने हत्या कर दी थी। सोमेश्वर ग्यारह सौ उनसत्तर से सतहत्तर ईस्वी। पिता की बात करें तो आनाजी, जबकि माता की बात करें तो कांचन देवी। सोमेश्वर का आनंदपाल तोमर की पुत्री कपूर देवी के साथ विवाह हुआ था। अनंगपाल की पुत्री अनंगपाल की बड़ी पुत्री सुंदरी देवी का विवाह कन्नौज के सोमेश्वर के समय ग्यारह सौ सत्तर ईस्वी में आबू के परमार राजा जयद्रथ सिंह व गुजरात के शासक भीमदेव सेकंड के मध्य आबू के निकट युद्ध हुआ, जिसमें भीमदेव सेकंड ने सोमेश्वर की हत्या कर दी थी। अब चलते महान शासक पृथ्वीराज चौहान थर्ड, जिसका शासनकाल ग्यारह सौ तिहत्तर से बानवे ईस्वी तक रहा। इनके जन्म की बात करें तो ग्यारह सौ छियासठ ईस्वी में अनहिल पाटन गुजरात में हुआ। इनके पिता का नाम सोमेश्वर, जबकि माता का नाम कर्पूरा देवी, जिस जो कि इनकी संरक्षिता थी। राजस्थान की पहली महिला शासिका भी थी कर्पूरा देवी।
अब चलते हैं उपाधि। उपाधि की बात करें तो दलपुंगल विश्व विजेता भी इनको कहते हैं। इनके अन्य नाम में राय पिथौरा, प्रधानमंत्री केमास या कदम्बदास, जबकि सेनापति की बात करें तो भुवन मल या खांडेराव था। दरबारी विद्वान की बात करें तो चंद्रबरदाई और जयानक भट्ट। चाचा की बात करें तो नागार्जुन, भाई की बात करें हरिराज, समाधि कहाँ पर गजनी अफगान में, जबकि स्मारक तारागढ़ अजमेर में बना हुआ है। पृथ्वीराज ने ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में गुड़गांव हरियाणा के युद्ध में नागार्जुन को केमास की मदद से पराजित किया। पृथ्वीराज का साम्राज्य दिल्ली से लेकर जहाजपुर भीलवाड़ा तक फैला हुआ था। पृथ्वीराज ने दिल्ली व अजमेर के मध्य लूटपाट करने वाली भंडारक जाति का दमन किया। ग्यारह सौ बयासी ईस्वी में पृथ्वीराज ने महोबा के युद्ध में महोबा के शासक परमेष्ठी देव चंदेल को पराजित किया तथा उसके सेनापति आलावा उदल की हत्या कर दी। इस युद्ध को तुमुल का युद्ध भी कहा जाता है क्योंकि यह रात्रि में लड़ा गया था। पृथ्वी पृथ्वीराज ने महोबा का गवर्नर पुनः पुंजन राय को नियुक्त किया था। पृथ्वीराज ने आबू की राजकुमारी जैत्र सिंह की पुत्री इच्छनी देवी के विवाह को लेकर गुजरात के चालुक्य राजा भीमदेव सेकंड को ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी में नागौर के युद्ध में पराजित किया। पृथ्वीराज ने कन्नौज के राजा जयचंद गहड़वाल की पुत्री संयोगिता के साथ प्रेम विवाह किया। जयचंद ने पृथ्वीराज सिंह बदला हेतु गजनी के मोहम्मद युद्ध को पराजित किया। ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी तराइन के प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज ने गोरी को पराजित किया। ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में पृथ्वीराज व गोरी के मध्य तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ, जिसमें पृथ्वीराज की सिरसा हरियाणा में गोरी के सैनिकों ने हत्या कर दी थी। तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज नाट्य रंबा नामक हाथी घोड़े पर सवार था। पृथ्वीराज का घोड़ा तिरंगा था। पृथ्वीराज के दोनों दोनों युद्धों में ही पृथ्वीराज के सेनापति खांडेराव था। दिल्ली के गवर्नर गोविंद राय तथा मेवाड़ के शासक सामंत सिंह तराइन के द्वितीय युद्ध में मारे गए। पृथ्वीराज को दिल्ली का अंतिम हिंदू सम्राट माना जाता है। पृथ्वीराज ने दिल्ली में पिथौरागढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया था। पृथ्वीराज की रानी इच्छनी देवी भी राज तराइन के द्वितीय युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुई। पृथ्वीराज के बाद उनके पुत्र गोविंदराज ग्यारह सौ बानवे से चौरानवे ईस्वी ने अजमेर पर शासन किया। गोविंदराज ने ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में उनके चाचा हरिराज ने अजमेर से भाग भाग, अजमेर से भगा दिया, लेकिन गोविंदराज ने रणथंभौर में चौहान वंश की नींव रखी। अजमेर पर कुतुबुद्दीन ऐबक ने अधिकार कर लिया। इस प्रकार गोविंदराज के द्वारा ही रणथंभौर में चौहान वंश की स्थापना हुई। अब इस पार्ट को कल नेक्स्ट सेशन में लेकर आएंगे। फ्रेंड्स, आप चाहे तो पढ़ते पढ़ते साथ साथ नोट्स भी प्रिपेयर किए, जिससे कि आपको बार बार रिवीजन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो कैसे लगा हम आज का हमारा सेशन, प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you. हमारा अगला सेशन रहेगा, वैसे आपको पता तो होगा कि अभी नेट की प्रॉब्लम आ रही है थोड़ी बहुत।